Civil services with NEELESH channel आपका स्वागत करता है। ADMIT CARD आ गया है। ADMIT CARD के साथ आने के साथ बहुत सारे सवाल भी मन में आ रहे हैं कि प्रिंट आउट जो है वो कलर लेके जाएँ या ब्लैक एंड वाइट लेके जाएँ, या फिर मेरा जो डिटेल्स है वो डिफरेंट है, इसमें अलग लिखी हुई तो क्या करें, या फिर मेरे फ़ोटो में नीचे नाम नहीं लिखा हुआ है, डेट नहीं लिखी है तो क्या करें, दाढ़ी बनवाएँ कि ना बनवाएँ, क्योंकि अब तो हमारी दाढ़ी उग गई है। बहुत सारे सवाल हैं आपके मन में, बहुत सारे बच्चों ने पोस्ट किए थे मुझे हमारे Telegram Channel UPSC prelims with NEELESH पे, तो मुझे लगा इन सारी चीज़ों को मैं एक वीडियो के थ्रू बता दूँ। साथ ही साथ कुछ एक चेकलिस्ट आपको इस वीडियो के एंड में बताऊँगा जो आपको ध्यान रखना है Examination हॉल वाले दिन, जिस दिन बेसिकली आपका पेपर होगा, क्योंकि उस दिन आपके पास स्पेशली कुछ अरेंजमेंट करने का टाइम नहीं होगा। तो बेटर है हफ्ता भर है, आराम से चीज़ें अरेंज कर लीजिए ताकि Examination जिस दिन आपका है ना उस दिन आप परेशान ना हो। और चलते चलते कुछ बात कर लेंगे, कुछ दिल की बात आपकी और मेरी। तो ये है, डिस्कस करते हैं जो सवाल था कुछ बच्चों ने पोस्ट किया था, सर ADMIT CARD कलर ले लें या प्रिंट, प्रिंट, लाइक कलर ले लें या ब्लैक एंड वाइट। तो देखो यार, पहली चीज़ ये क्वेश्चन इमेटेरियल है, ऐसा कहीं नहीं लिखा कि आपको कलर प्रिंट आउट लेके जाना है, हाँ, सारी जगह कलर प्रिंटर अवेलेबल भी नहीं होता, तो आप कोई भी कलर का लेके जा सकते हो, उसके लिए बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, ठीक है। My friend filled her examination centre at Jabalpur and she got Bhopal, how? Examination centre भर गया होगा तो दूसरी जगह अलॉट कर दिया, तो इसके बारे में इसमें इतना टेंशन भी ना लें, ये ज़रूरी क्वेश्चन भी नहीं है। अब जहाँ पे पड़ा है वहाँ पे तो आपको जाना ही पड़ेगा in either way. Sir kindly check the new press release, it is saying no bags are allowed, कोई बैग अलाउड नहीं है प्रीमाइसेस में, and there will be no cloak room, please make a confirmation on this. See, ये हर साल वो लिखते हैं और फिर भी वो अरेंजमेंट कर देते हैं, but at the same time वो अपना पक्ष सेफ रखते हैं। तो देखो यार, सीधी सी बात है, there can be also chances कि वो अरेंजमेंट ना भी करें, तो उसके लिए तैयार जरूर रहना। 90 टू 95% केसेस में they will always make the arrangement, वो कर देते हैं, बट वो अपने आप को लाइक आप पूछना करो कि भैया तुमने अरेंजमेंट कैसे नहीं किया, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं वहाँ पे, तो इसलिए उस चीज़ को अपना जो होता है ना, अपना, अपना जो साइड है वो सेफर रखने के लिए लिखा होता है, but schools generally make the arrangement, but इस चीज़ पे आप डिपेंडेंट होके नहीं जा सकते, ये आपको ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना, क्योंकि अगर आप जाके बोलोगे भैया तुमने अरेंजमेंट नहीं किया, आप नहीं बोल पाओगे, कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना कि ये चीज़ उनकी, उनके पास चॉइस है, वो करते हैं कि नहीं करते, but in 95% of the cases they will make it, they will arrange the things. क्या हम सर घड़ी लेके जा सकते हैं? ये बहुत लोगों का सवाल है और क्लियर जवाब नहीं मिलता। अभी जो उन्होंने प्रेस रिलीज 7 जून को दी थी उसमें सीधा लिखा हुआ है, यूज ऑफ नॉर्मल और simple wrist watch by candidate is allowed inside the examination hall. However, use of watches fitted with any special accessory that can might be used as communication device or smart device is strictly prohibited.
तो बेसिकली आपको डिजिटल वॉचेज वगैरह लेके नहीं जाना है, या फिर वो वाली वॉच है जहाँ पे कान पे वो लगा लिया मुन्ना भाई वाला सीन, वो नहीं कर सकते। सिंपल रिस्ट वॉच आप लेके जा सकते हैं, जिस जो सिर्फ आपको वक्त बताती हो और कुछ भी ना बताती हो वक्त के अलावा, तो वैसी घड़ी लेके रख लेना। और मैं आपको स्ट्रिक्टली एडवाइस करूंगा कि वो रख जरूर लेना, क्योंकि कई सारी क्लासेस में ना आपको दिखेगा कि उन्होंने क्लॉक नहीं रख रखी है। तो जब वो वॉल क्लॉक नहीं होती और आप उस पर डिपेंडेंट होते हो ना कि, अ, वो घंटी बजाएगा, वो टन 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 करेगा तो हमें पता चलेगा एक घंटा हो गया, उसमें कई सारे बच्चों का नुकसान हो जाता है। तो don't be dependent upon that. Sir can I write on prelims question paper, because Quora में लिखा हुआ है, कुछ लोग कह रहे हैं कि you should ask invigilator before writing और मार्किंग आंसर्स ऑन क्वेश्चन पेपर। यार देखो, इन्विजिलेटर से पूछने उछने की जरूरत नहीं है, लिखना शुरू कर दो। मैंने जितने भी अटेम्प्ट दिए थे मैंने हर बार लिखा है, कभी कोई इन्विजिलेटर आके नहीं बोलता है। अगर किसी इन्विजिलेटर को दिक्कत होगी तो तुम्हारे पास खुद आएगा, बोलेगा यहाँ पे लिखना अलाउड नहीं है, क्योंकि उसको पता है तुम चीटिंग नहीं कर रहे हो। ज़्यादातर बच्चे लिखते ही हैं, गोला भी तो करते हैं ना, तो वो एग्जैक्टली पॉसिबल ही नहीं है। वो भाई तुम जो गोला करते हो prelims के पेपर में, तो वहाँ पे भी तो तुम लिख रहे हो ना, कहीं ना कहीं टिक कर रहे हो, एन ए लिख रहे हो, नॉट एप्लीकेबल जो भी लिख रहे हो, तुम लिख तो रहे ही हो। तो वो चीज़ दिमाग से निकाल दो, तुम लिखो, उसको दिक्कत होगी खुद बार बार बोलता रहेगा, तो बोलने देना उसको, सीधा सा है। और सभी लिखते हैं, वो आपका पेपर उस बेसिस पे कोई भी आपको अनफेयर मीन्स में नहीं काउंट करेगा। सारे बच्चे लिखते आए हैं, इसलिए इन्विजिलेटर्स को भी आदत हो गई होती है ऐसे बच्चों को हैंडल करने की, वो इग्नोर कर देते हैं, कोई कुछ नहीं बोलने वाला, ठीक है। तो ये कोरा वोरा मत पढ़िए, जिसको जि-, जितने मन में जितनी बातें होती है सब कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं। Can we change photograph in the mains time? देखो उनके जो उन्होंने दिया था अपना जो फॉर्म आया था उस टाइम पे बोला था कि आपको सेम, अ, अपीयरेंस मेंटेन रखनी है prelims, mains और इंटरव्यू के टाइम तक। तो द आंसर इज नो, आप नहीं चेंज कर सकते। वो स्पेशली कोई कंडीशन ले आते तो बात अलग है, but as per the current situation आप चेंज नहीं कर पाएंगे। मैंने ई डब्ल्यू एस नहीं ऑप्ट किया था पीटी के फॉर्म में क्योंकि अभी तक बनी नहीं थी ड्यू टू सिलेक्शन प्रोसेस। तो क्या मेंस के में ई डब्ल्यू एस डाल सकते हैं? नहीं, क्योंकि आपका जो ई डब्ल्यू एस अब बना है वो कट ऑफ डेट के बाद बना होगा। इस फॉर्म इसके लिए भी उन्होंने कट ऑफ डेट दी थी कि इस डेट से पहले बना हुआ E W S they will accept, else they will not accept, तो इसलिए आपको नहीं मिलेगा। Sir, I am going to the, I will be going to examination centre alone as I live away from my parents. The new press release says there will be no arrangement for keeping the phone as the center is one hours away from my place, so I need to carry the phone. There is dilemma, please do give some idea. See, बहुत सारे एग्जामिनेशन हॉल्स क्या करते हैं ना, एग्जामिनेशन सेंटर, या तो वो खुद दस रुपये दे के आपका सामान रख लेते हैं। पहली बात तो वो खुद अरेंजमेंट कर देते हैं, बट इन द केस वो कमाना चाहते हैं तो व्हाट दे डू, वो अपना एक बंदा बैठाए रहते हैं, वो आपको एक, अ, पर्ची देता है और बदले में दस रुपये या बीस रुपये लेता है आपका सामान रखने के लिए। वो भी नहीं होता है तो आसपास ना अगल बगल ही सही कुछ दुकानें होती हैं जो आपका सामान लेके रख लेते हैं और आपको उसे पैसा चार्ज करते हैं, उनको पैसे दो, अपना सामान रखो, जाके एग्जाम दे आओ। ये चीज़ बहुत सारे लोग करते हैं, मैंने भी कर रखा है, ऐसा कोई रिस्क नहीं होता है। बट ठीक है, वन परसेंट तो किसी का कुछ नहीं कह सकते, बट उसमें कोई टेंशन नहीं होता, आज तक मैंने तो नहीं सुना कभी भी। तो ये एक अल्टरनेट वे है जहाँ पे आप अपना सामान रख सकते हो, but believe me ninety percent of the cases school आपके लिए अरेंजमेंट कर देगा। Sir, do we have to again clean shave to resemble with pic which we uploaded और बियर्ड विल डू? क्यों रिस्क लेना? उस दिन तुम्हारा टाइम वेस्ट होगा, उसका टाइम जो बंदा तुम्हें इन्विजिलेटर है जो तुम्हारा, उसका टाइम वेस्ट नहीं होगा जो आपको चेक कर रहा है। आपको क्यों टाइम वेस्ट करना है? अगर भाई क्लीन सेफ थे तो क्लीन सेफ में चले जाओ, बी सेफ यार, क्यों टेंशन पालना उस दिन। पता चला बहस करने लगे, बोले नहीं आप ऐसे दिख नहीं रहे, हमको तो नहीं लग रहा, देखो ये लिखा हुआ है, आप क्या बोल लोगे? आपको साइड खड़ा कर देगा, पहले सबको एंट्री करेगा, आप गर्मी में सड़ते रहोगे। डोंट टेक रिस्क, उस दिन टेंशन किसी को नहीं चाहिए। तो मैं तो कहूँगा क्लीन सेव कर लो। Sir I want to ask कि CSAT पेपर अटेम्प्ट करते टाइम रफ वर्क के लिए लास्ट पेजेस को टर्न करना, फिर फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए क्वेश्चन को देखना, इसके लिए काफ़ी बार पेजेस टर्न करना होता है जिससे थोड़ा डाइवर्जन हो जाता है थिंकिंग प्रोसेस में। So to avoid turning pages again and again, can I tear the pages of rough work given at the back of the question paper booklet and solve the question paper by keeping rough paper on the side? यार देखो कहीं ऐसा लिखा तो नहीं है कि तुम पन्ना फाड़ नहीं सकते, बट मत फाड़ो तो ज़्यादा अच्छा है। देखो यार, या तो तुम इंग्लिश वाले साइड करोगे या तो हिंदी वाले साइड करोगे। तो इंग्लिश वाले साइड करोगे तो हिंदी वाले साइड लिख लेना, हिंदी वाले साइड करोगे तो इंग्लिश साइड वाले साइड रफ कर लेना, और उसके बाद यहाँ का स्पेस भर जाएगा तो यहाँ पे स्पेस मिलेगा। तो इतना छोटा छोटा लिख के तुम्हारे पास स्पेस होता है, ठीक है। और फाड़ना चाहो फाड़ लो, वैसे कहीं पे वो लिखा नहीं हुआ है कि भाई आप फाड़ नहीं सकते, बट यार वो क्या है ना, बड़ा अजीब सा लगता है कि भाई आके टोकता है भाई आप क्या कर रहे हैं, क्यों फाड़ रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको सलाह करूँगा कि डोंट टीयर। एक पेपर की भी यार एक रिस्पेक्ट होती है कि यार उसको ऐसे मत फाड़ो, तो don't tear, I won't suggest you to tear the pages, ठीक है। तो ये चीज़ है। I don't have with me the photo ID card, PAN card that mentioned in admit card. Can I carry other photo identity card like Aadhaar card to the examination hall? Will they allow to enter? ये उन्होंने लिख रखा है, the candidate will have to produce the printout of the e-admit card at the allotted venue for appearing at the examination hall. A candidate who does not produce his e-admit card for checking at the allotment venue shall not be allowed to take the examination. तो ADMIT CARD आपको प्रोड्यूस करना है। The candidate are also required to carry along the photo ID card whose number is mentioned in the e-admit card for appearing at each session of the examination. तो बेसिकली वो आपको उस बेसिस पे रिजेक्ट कर सकते हैं। अब देखो तुम्हारे पास तो है नहीं, तो तुम क्या करोगे? दो ऑप्शन है, एक तो छोड़ दोगे, इसका क्या फ़ायदा होगा? चांस ले लो, गलती तो हो गई है बट चांस ले लो, उसकी फोटो कॉपी रख लो, एटलीस्ट एक अटेस्टेड फोटो कॉपी रख लो कि भाई दिस इज यू, भाई तुमने डाला होगा तो फोटो कॉपी होगी, एक प्रिंट आउट उसका निकला लो, ओरिजिनल नहीं है ना। और उसके अलावा अपनी एक दो आईडी और रख लो, बोल दो भैया ये, ये फोटो है, आप देख लीजिए, थोड़ा सा उससे बात कीजिए, रिक्वेस्ट कीजिए। बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं, वो आपको मना कर सकता है, क्योंकि क्या लिखा हुआ है, आपको वो फोटो आईडी कार्ड रखना ही रखना है, ठीक है। तो रिक्वेस्ट करेंगे तो मान जाएगा, जब बिल्कुल ही नहीं मानेगा तो बहस कर लीजिएगा, <clears throat> अच्छी बात नहीं है, बट समहाउ आपको एंट्री तो चाहिए ही। दूसरी बात, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप UPSC के उसमें पोर्टल वो डाल सकते हो कि भैया हमको, अ, ये चीज़, आप वहाँ पे एक बार फ़ोन करके ना एक बार उनसे भी कंफर्मेशन ले लो। ऐसे 95% केसेस में वो आपको, देखो अभी टेंशन लेके कुछ होगा नहीं, सीधी सी बात है, सीधा सा केस है कि आपको उसकी फ़ोटो लेनी है, प्रिंट आउट लेना है और कुछ सपोर्टिंग एविडेंस और रखने के भैया हम ही हैं, रिक्वेस्ट करेगा, लोग अलाउ कर देते हैं जनरली। तो 95% केस में दे विल अलाउ यू, 5% केस में तो कुछ कह ही नहीं सकते यार, क्योंकि वो लिखा हुआ है तो उसके अगेंस्ट में जाके क्या ही बोलूँ मैं, ठीक है। तो उन्होंने अपना गेम सेफ रखा है, आप कोशिश कीजिए कि अपने आप को सेफ रखें। और दूसरी बात, अब इस चीज़ पे सोच के कोई फ़ायदा तो है नहीं, तो सोच के कोई फ़ायदा नहीं है तो टेंशन लेने की जगह तैयारी कीजिए और उस दिन पहुंच जाइएगा कि भैया हमको एग्जाम देना है, ठीक है। Sir Aadhaar card number is wrong, what can I do now, I had filled the details very carefully while filling the form. तो साफ-साफ उन्होंने लिखा हुआ है, जो उन्होंने अभी एडमिट का जो, अ, प्रेस रिलीज, अ, रिलीज किए, in case of any discrepancy in the e admit card the same may be communicated to communication immediately at the mail ID U S C S P U P S C at the rate N I C dot in. इस पे मेल कर दीजिए कि भैया ये दिक्कत है, इसको तुम लोग सुधार लो बस। और वो मेल डिलीट मत करना, अपने पास रखे रहना, ताकि भविष्य में कभी if they deny you should have the supporting document, देखिए भैया हमने मेल किया था, इस पे आपको मेल करना है, ये ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये मेल कर देना, ये उन्हीं के जो उन्होंने रिलीज़ किया उसी में लिखा हुआ है, मैं अलग से कुछ स्पेशली नहीं बता रहा हूँ, उसी में लिखा हुआ है, that is the very authentic information. Is there any dress code because it is not mentioned anything in admit card for the same? यार बरमूडा पहन के चले जाओ, कोई टेंशन नहीं है, कोई नहीं बोलने वाला, बट इट इज़ एक्सपेक्टेड थोड़ा बहुत डिसेंट कपड़े पहन के जाओगे, लोअर टी शर्ट में चले जाओ, कोई इशू नहीं है, जो कपड़े पहन के जाना है जाओ जिसमें आप कंफर्टेबल हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ कर लो। हम लोग जाते थे 3/4 पहन के जाते थे, कभी किसी ने नहीं बोला। देखते हैं वो भाई, हम्म, ऐसे पहन के आया है, ये क्या पहन के आया है, तो ये सारी चीज़ें होती है, सोचता रहता है, लेकिन कोई तुम्हें बोल नहीं पाएगा, रोक नहीं पाएगा अगर आपके पास चीज़ें से। हाँ, अगर आपके पास आपके जैसे होता है ना कि ADMIT CARD में लाइक जो दिक्कत वाली चीज़ बताई थी कि आपका आईडी कार्ड ही अलग है, फोटो अलग है, तो थोड़ा सा ना <laughs> तमीज़ में जाना मतलब थोड़े सा डिसेंट कपड़े में जाना, ताकि एटलीस्ट इस चीज़ के चलते तुमसे ना चिढ़ जाए। वो ह्यूमन साइकोलॉजी वाला फैक्टर आ जाता है यहाँ पे। अदरवाइज नहीं तो कूल होके जाओ, कोई नहीं बोल रहा। Which pen will be good? यार देखो मेरे को तो पर्सनली मैंने हमेशा यही यूज किया है, रोरितो फैंटा फ्लो अच्छी पेन है, ओ एम आर भरने के लिए मुझे सबसे अच्छी पेन यही लगती है और मैं पर्सनली इसको रिकमेंड करता हूँ, ठीक है। तो ये है। दूसरी चीज़, आप पेन कोई भी यूज करो, it should be black ball point pen only. Only बोल रहा हूँ, मतलब ब्लैक बॉल पॉइंट, ऐसा नहीं कि जेल भी यूज करने लगे, ये सब मत करना, दिक्कत हो जाएगी। When we should reach examination hall, कितने बजे भी पहुंचो, साढ़े नौ बजे का पेपर है तो एटलीस्ट नौ बजे वहाँ पे खड़े होने चाहिए आप, उसके बाद एंट्री अलाउड नहीं है जैसा उन्होंने लिख रखा है। ऑल्दो सवा नौ तक भी एंट्री करा लेते हैं, बट क्यों रिस्क लेना यार, जो लिखा हुआ है तो मान जाओ ना, क्या दिक्कत है, टाइम से पहुँच जाओ। मिस्टेक इन ADMIT CARD, ये मैंने बता दिया, जो भी ADMIT CARD में मिस्टेक है यहाँ पे मेल कर दीजिए, ठीक है। तो ये सवाल हैं। ये कॉशन जरूर ध्यान रखना, do not keep mobile even in switch off mode. बहुत सारे बच्चे ना मोबाइल लेके चले जाते हैं, बोलते ऑफ कर लेंगे, मैडम को पता नहीं चलेगा, सर को पता नहीं चलेगा, और गलती से अगर पकड़े गए तो आपको टर्मिनेट कर देंगे। भाई पेपर भी बोलेंगे भैया हम तुमको पेपर नहीं देने देंगे, और अलग से चार पंखे कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि करें बट कर सकते हैं। हो सकता है आपको आगे दो तीन साल के लिए वो बोल देंगे भैया तुम पेपर ही नहीं दे पाओगे, क्या करोगे, काहे टेंशन पालना यार, तो ये मत करो, ठीक है। ये कॉशन है, ध्यान रखना। ये एक चेकलिस्ट है, इसको बहुत ध्यान से सुन लेना, समझ लेना, ये आपके लिए ही है। पहली चीज़, दो कॉपी ADMIT CARD के रख लेना, एक नहीं दो, बाई चांस गीली हो गई, फट गई, कुछ भी हो गई, खो गई, मिस हो गई, तो दो कॉपी अलग अलग जगह पे रख लेना। अब ये दोनों एक साथ मोड़ के पेंसिल बॉक्स में रख लिया, पेंसिल बॉक्स ही गायब हो गया तो दिक्कत है, तो दो अलग अलग जगह रख लेना। मैं तो ऐसे ही करता था सेफ साइड चलने का, ठीक है। ID it should be same as on the admit card, और इसको ओरिजिनल रख लेना। फोटो कॉपी नहीं मांगते हैं बट फोटो कॉपी रख लेना, मांगते नहीं है वैसे वो, ठीक है। पासपोर्ट साइज फोटो जरूर रख लेना, और जिसमें नाम और डेट लिखा हो, जैसा आपने prelims वाले में लगाना था। ये चीज़ उन्होंने मेंशन भी कर रखी है कि कोई दिक्कत है फोटो वाली, उन्होंने अपने उसमें खुद ही मेंशन कर रखी है, तो अपनी फ़ोटो ले आ देना, तो उसके चलते कोई रोकेगा नहीं, ठीक है। सिंपल लिस्ट वॉच मैंने आपको बता दिया, सिंपल लिस्ट वॉच लेके जाना है। चार पांच पेन रख लेना, ब्लैक बॉल पॉइंट पेन, ठीक है। मैंने रोरी तो फैंटा फ्लो बताया आपको। राइटिंग पैड जरूर रख लेना यार, क्या होता है ना कई सारे स्कूल्स में वो छेद हो जाता है वहाँ पे रखने जाओ तो, ठीक है। अब वहाँ पे क्या होता है कि भाई जगह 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 छेद है, किसी को मतलब नहीं है, तो ऐसे केस में अगर आप राइटिंग पैड होता है तो बचा लेते, बट ट्रांसपेरेंट रखना कि उसको ऑब्जेक्शन ना हो पाए, और कोशिश करना लेके चले जाओ।
ठीक है। कुछ जगह पे मना कर देते, कुछ जगह पे अलाउ कर देते, ये भी होता है, मैं आपको बता दूं तो, बट लेके जरूर जाना सेफ साइड रहने के लिए, ठीक है। वाइटनर ले लेना, यूज मत करना। वाइटनर क्यों बोल रहा हूँ रखने के लिए, कभी कभी बच्चे आउट ऑफ एंजाइटी जो ओ एम आर है ना उसमें रोल नंबर जैसी चीज़ें गलत भर देते हैं। और रोल नंबर तुमने गलत भर दिया तो तुम्हारा फॉर्म तो ऐसे ही रिजेक्ट होना है, तब तुम भैया वाइटनर से उसको वो करने का, चेंज करने का रिस्क ले सकते हो। Otherwise don't use that strictly. अगर आंसर गलत हो गया कोई बात नहीं, आंसर को रहने देना, और पूरे पेपर रिजेक्ट होने से ज़्यादा अच्छा है। रोल नंबर के केस में तुम यूज कर लेना, otherwise don't use that, don't use that strictly, ये ध्यान रखना, डोंट यूज दैट। लंच या चॉकलेट जरूर रख लेना, बाहर का खाना अवॉइड कर लेना, ठीक है। मेट्रो सिटीज़ के लिए तुम्हारे पास स्विगी विगी भी है, मंगा सकते हो, बट स्विगी से वो सब मत मंगा लेना भाई रेस्टोरेंट का एकदम बढ़िया एकदम पनीर मटन वगैरह सब मंगा लिया, एकदम भैया खा के एकदम उलट गए। CSAT का पेपर है भैया, तुमको लाइट खाना है, पैक्ड फूड मंगाना जो ख़राब ना हो रहा हो, ठीक है। अगर तुम्हें वहाँ पे आसपास कुछ अच्छा नहीं मिल रहा है, नहीं तो अदरवाइज जूस, फ्रूट्स, इस टाइप की चीज़ों पे डिपेंडेंट रहोगे तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। अब उसके बाद इलेक्ट्रॉल ज़रूर रख लेना, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है तो you must be feeling like कि भाई दिक्कत हो रही है थोड़ी बहुत हुई है, तो आप इलेक्ट्रॉल बहुत हेल्प करता है, ठीक है। रेड बुल या कॉफ़ी, अगर कैफीन से दिक्कत नहीं है तो क्या होता है ना, कई बार जब आपका दिमाग काम नहीं करेगा तो कॉफ़ी वगैरह जब आप उसमें मिक्स करके पी लोगे ना, थोड़ा सा पानी में थोड़ा सा मिक्स करके पी जाओ, तो आपका दिमाग की बत्ती सडनली जग जाती है, क्योंकि इसमें कैफीन होता है। तो इसलिए देखो मैं पर्सनली मैं यूज़ तो करता था, ठीक है, आप भी कर सकते हो, ऐसा कोई वो नुकसान वाली चीज़ नहीं है एक आध दो दिन, बट प्रोवाइडेड कोई मेडिकल कंडीशन ना हो इन सब चीज़ों के लिए आपको, but otherwise you can use that. तो वो, वो Examination हॉल वाले दिन भाई अपने आप को कूल रखना है, दिमाग शांत रखना है, तो इन सारी चीज़ों में ये चीज़ हेल्प कर देती है कभी कभी। इलेक्ट्रॉल तो ज़रूरी रख लेना। कुछ सजेशंस हैं यार, री, रीच होना चाहिए ये, रीच अ डे बिफोर, अगर आपका Examination हॉल आपकी सिटी में नहीं है, एक कंफर्टेबल होटल ले लेना ताकि आप टाइमली सो जाओ। एक कैब टैक्सी कर लेना अगर आप एफर्ड कर सकते हो, जो आपके पास उस टाइम पूरे Examination टाइम के दौरान रहेगी। डिपेंडेंट बन रहना, कई बार क्या होता है ना उस दिन कैब भी नहीं मिलती, आप बुक करने जाते हो तो कैब नहीं मिलती है कई बार, ऑटो भी नहीं मिलती क्योंकि सब लोग बुक करके निकले रहते हैं। तो बेटर ये है कि पूरे डे भर के लिए बुक कर लोगे ना तो आप आराम से Examination देने जाओगे। बीच में आप उससे बात किए रहना, भैया जब बीच में पेपर होगा तो हम सोएंगे तुम्हारी गाड़ी में, एसी चलवाएंगे तीन घंटे के लिए, पहले ही बात करके बुक कर सकते हो। अगर एफर्ट कर सकते हो तो अपने लिए आठ दस घंटे वाली एक गाड़ी बुक कर लेना। Reach your examination hall on time, entry time आपको पता ही है नौ बजे तक कम से कम पहुंच ही जाना, तीस मिनट पहले before the schedule commencement of the नौ बजे, ठीक है। लिखा हुआ है Closure of the entry के बाद घुसने नहीं देंगे, घुसने देते हैं ऑल्दो, बट क्यों रिस्क लेना। A good sleep a day before, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके लिए आप जिस प्लेस पे रुक रहे हैं उस प्लेस का कंफर्टेबल होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप किसी दोस्त के यहाँ मत पहुँच जाना। क्या होता है ना, हम अक्सर अपने दोस्त के यहाँ पहुँच जाते हैं, बट पता चला कि भाई दो पार्टी चल रही है, दारू पार्टी चल रही है, मस्ती चल रही है, और भाई आ जा। अब दो बजे रात को तक मस्ती किए पड़े हैं, किए पड़े हैं, फुल बकचोदी चल रही है। ये चक्कर में मत पड़ना भैया, सीरियसली बता रहा हूँ। उस दिन आपको रेस्ट की ज़रूरत है, Examination दो, उसके बाद जाके जो करना है करो, ठीक है। What to eat during G S and CSAT, जो भी खाना लाइट खाना, बाहर का खा रहे हो तो ये देख लेना कि भैया वो खाना फ्रेश बना हुआ है, और आप ये देख तो नहीं पाओगे बट एक आइडिया लगे लाइक पराठे वराठे सामने मिल रहे हैं, अगर बन रहे हैं तो आप देख सकते हो कि भाई ख़राब तो नहीं हो रहा है, उस टाइप की चीज़ें थोड़े बहुत मैनेज कर सकते हो। अदरवाइज स्विगी जोमेटो की अगर अवेलेबिलिटी है तो आप मंगा सकते हो बाहर से, मतलब लाइक ऑर्डर करके मंगा लेना, आधे एक घंटे में आ ही जाता है। और पैक्ड फूड मंगाना, या फिर जो रेस्टोरेंट अगर किसी मंगा तो अच्छी जगह से मंगाना, जस्ट चेक की, और वो देख लेना कि वो कुछ आजकल हेल्दी वाले ऑप्शंस चले हुए हैं तो उसमें ज़्यादा ख़राब होने के चांसेस कम रहते हैं। तो ये छोटी सी सलाह है, बस जस्ट मेक श्योर जो भी मंगाओगे ये हैवी नहीं होना चाहिए, क्योंकि हैवी हो जाएगा तो CSAT के पेपर में आप हैवी रहोगे, Examination गड़बड़ हो सकता है। तो ये तो कुछ बेसिक बातें थी यार। अब चलते चलते कुछ बात करना चाहता हूँ। देखो यार, मुझे पता है आपके अंदर एंजाइटी होगी, टेंशन भी हो रही होगी, मन कर रहा होगा कभी शॉर्ट नोट्स पढ़ लें, कभी मन कर रहा होगा ये वीडियो उठा के देख लें। सडनली किसी की वीडियो आ जाती है कि भैया पाँच घंटे देख लो तुम्हारे डेढ़ सौ नंबर बढ़वा दूंगा। सडनली कोई वीडियो रह गई होगी, आपको लग रहा होगा कि यार ये कर लियो तो मेरा सिलेक्शन हो गया होता। सडनली आपको लगने लग रहा होगा कि यार हिस्ट्री बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यार हिस्ट्री तो पढ़ी नहीं, मेरा सिलेक्शन कैसे होगा। बहुत सारे कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ मन में डाउट्स आ रहे होंगे, आ रहे होंगे, मुझे पता है। बट मुझे इतना भी पता है कि यार आपने पढ़ाई की है, आपने साल भर झक नहीं मारी है, आपने पढ़ाई की है। और ये बात भी मुझे पता है कि पढ़ तो आप कितना भी लो, सिलेक्शन तो केवल तेरह हजार लोगों के आसपास का ही होना है, बाकी का नहीं होगा। तो हो या ना हो, आपने मेहनत की है, मैं यह जानता हूं, एंड मुझे आप पे इस बारे इस चीज़ के चलते फक्र है कि आपने मेहनत की है। रिजल्ट का क्या है वो तो हमारे गीता में भी लिखा है, फल कर कर्म की इच्छा मत कर। तो आपने कर्म किया है ना, एंड कोई कुछ भी बोले आपके रिजल्ट के बाद, मुझे पता है कि आपने मेहनत की है, and I know you and I really salute your efforts, I really salute your efforts.
बट उस चीज में ये आपने जितने भी एफर्ट्स डाले हैं दोस्त, एक चीज ध्यान रखना, जितने भी एफर्ट्स डाले हैं उस चीज में एक चीज ध्यान रखना कि ये जो अगला हफ्ता आप बिताने वाले हो, इस हफ्ते अगर आपने अपनी एंजाइटी को, अपनी टेंशन को अपने ऊपर हावी होने दिया तो थोड़ी सी समस्या हो सकती है। एक दिन उठाओ, एक सब्जेक्ट उठाओ, पूरा रिवाइज करके साइड करते चलो, और एक करंट अफेयर्स या दो करंट अफेयर्स, दैट्स इट। ये शेड्यूल बना लो। अगर कुछ नहीं किया, कुछ नहीं समझ में आ रहा, सिंपल सा है, आज उठाएंगे पॉलिटी, आज पॉलिटी खत्म करेंगे, आईआर का पीटी 365 खत्म करेंगे, that's it, my done, my job is done. And मेरे को अगर पेपर करना है तो मैं 11 से बा-, 11 का पेपर और कर लूँगा। कल मैं उठाऊंगा इकोनॉमिक्स, एक दिन में पूरा खत्म करूंगा, पीटी 365 भी साथ में उसका खत्म कर लूंगा, आई एम डन। इस तरीके से अपने आप को अब लास्ट के टाइम पे अगर नहीं पढ़ रखा, अभी लाइक कुछ चीज़ें कुछ टाइम से अगर एंजाइटी के चलते नहीं पढ़ पा रहे हैं, 10 जगह दिमाग लगे तो, तो अब कर लो। You have it in you. जो सिलेक्शन वाले बच्चे होते हैं ना, वो कहीं पे बाहर से नहीं आते, कोई आसमान से नहीं आते, ये आपके और हमारे बीच के ही होते हैं। एंड सिलेक्शन के पहले ये आपके साथ ऐसे ही कहीं ऐसे कहीं घूम रहे होंगे, पार्क में मस्ती कर रहे होंगे, एंड सिलेक्शन के बाद सडनली इनके सिलेक्शन से इनका थोड़ा सा पोजीशन उठ जाता है, बट इट डजेंट मीन कि वो अपने रूट्स से अलग हो गया। वो आपके बीच का इंसान है, वो आपके साथ डेली खाता पीता था, और जब वो आपके साथ डेली खाता पीता था वही खा रहा था जो आप भी खा रहे थे। इट मीन्स कोई वो बहुत डिफरेंट नहीं, इट्स जस्ट कि ठीक है उस दिन उसने मेहनत तो की थी, साथ में थोड़ी सी किस्मत भी साथ दे गई। डेफिनेटली उसने मेहनत की थी, लेकिन आपने भी मेहनत की है, थोड़ा सा किस्मत, थोड़ी सी मेहनत मिल गए तो रिजल्ट कौन ही रोक लेगा। तो अगर आपका नहीं भी होता, भगवान ना करे ऐसा हो, बट अगर नहीं भी होता है, अपने ऊपर एक चीज कभी हावी मत होने देना कि आप खराब हो, आप बेकार हो। आपने मेहनत की है, आपने फाइट की है। एंड बिलीव मी, सिलेक्शन से कभी ये डिसाइड नहीं होता कि कौन सा बंदा जिंदगी में क्या करके जाएगा। जो कमाल नहीं कर पाएंगे ना UPSC के पेपर में, वो बवाल जरूर कर देते हैं बाद में। ज़िंदगी आपको मौके जरूर देती रहते हैं। ये तो सिंपल एक छोटा सा पेपर है, Examination है, it doesn't decide your worth, आपकी वर्थ ये पेपर डिसाइड नहीं करता। तो अपनी मेंटल हेल्थ पे कभी इस चीज़ के चलते इफेक्ट मत होने देना। रिजल्ट जो भी हो, अपने ऊपर विश्वास रखना कि you have it in you हूं, आप में दम है।
ऑब्वियस सी बात है, अगर आप इस टाइम तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये चीज़ इतना तो ज़रूर बताता है कि आप इस पेपर को करना चाहते हैं। इतनी डेडिकेशन कितने सारे बच्चों में मिलेगी, सोच के देखना। तो समहाउ आप ने जो कुछ किया है, जो कुछ साल भर पढ़ा है, उस चीज पे विश्वास रखना, वही आपका सिलेक्शन कराएगा और कुछ भी नहीं। इस टाइम पे कोई STRATEGY चेंज करने की जरूरत नहीं है, कोई वीडियोस देखने की जरूरत नहीं है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ आपको जरूरत है अपनी पढ़ाई पे विश्वास करने की और रिवाइज करने की। दैट्स इट, खत्म। एंड मुझे पता है उस दिन आप कमाल जरूर करोगे। ट्रस्ट रखो लेकिन अपने ऊपर। अरे आप अपने ऊपर विश्वास नहीं करोगे तो UPSC कैसे करेगा? और लोगों का क्या है, लोग तो बोलेंगे ही। आप सेलेक्ट हो जाओगे तो बेटा मुझे पता था तू कर लेगा, और जब आप अगर फेल हो गए बाई चांस, अरे पढ़ता लिखता नहीं है, बेकार हो गया है। लैंग्वेज है, it's society is like that, so don't think about the society. वो तो है ही तुम्हें प्रेशर देने के लिए। अरे जब थॉमस अल्वा एडिसन बल्ब का आविष्कार करने के लिए मेहनत कर रहे थे, तो जब दस हजार के बाद हम एग्जाम्पल देते हैं ना कि दस हजार बार उन वो फेल हुए और उसके बाद उन्होंने बल्ब का आविष्कार किया, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे बार उनको बहुत सारे लोगों ने गरियाया भी होगा भाई मेरे, तभी तो दस हजार बार जब वो जब वो आके फाइनली जब उन्होंने वो कर लिया तो लोग तभी तारीफ करने लगे। तो सोसाइटी तो गिरगिट जैसी है यार, रंग बदलती है। तुम सक्सेसफुल हो तो हमको पता था तुम्हारे रिश्तेदार तुम्हारे आसपास आ जाएंगे, और जैसे ही उनको पता चलेगा तुमने नहीं किया, हट करना ही नहीं आता इसको, बेकार है, मंदबुद्धि बालक है, जज मत करना। They are nobody to decide your worth. उगते हुए सूरज को सभी सलाम करते, वो सोसाइटी का नेचर है। Forget about the society, don't forget about yourself. आपकी मेहनत पे मुझे फक्र है। तो जो होगा यार देख लिया जाएगा, मिलकर लड़ लेंगे। अपने ऊपर बस विश्वास रखना। All the best.